Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains. हम पढ़ रहे हैं chapter नंबर 11 जिसका नाम है transportation in animals and plants. Well, इसके साथ साथ हम पढ़ रहे थे circulatory system. Circulatory system में ब्लड और ब्लड वेसल्स का काम हमने जाना और उनसे ज़रूरी, उनसे जुड़े हुए ज़रूरी सेल्स के और कैपिलरीज के बारे में हमने हमारे प्रीवियस वीडियो में पढ़ा। वेल, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो www.magnetbrains.com पर जाकर आप वो देख सकते हैं। कैसे देखेंगे इसकी जानकारी इस वीडियो के आखिरी में मैं दूंगी। तो circulatory system का जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है वो होता है हार्ट। हार्ट हमारी बॉडी का सबसे इम्पॉर्टेंट ऑर्गन है, क्योंकि जो हार्ट है वो क्या करता है, वो हमारी बॉडी के सारे पार्ट्स में ब्लड को पहुंचाने का काम करता है। साथ ही साथ इम्प्योर ब्लड, जिसमें कि ऐसा ब्लड जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड होता है, उसे वो वापस लंग्स में पहुंचाने का काम करता है। तो चलिए पॉइंट वाइज पॉइंट समझते हैं हमारा हार्ट क्या करता है। Well, the heart is an organ which beats continuously to act as a pump for transport of blood which carries other substances with it. Heart एक तरीके का ऑर्गन है। इस लाइन में लिखे हुए हर शब्द को ध्यान से देखिएगा। The heart is a organ which beats continuously. अब हार्ट को अगर आप टच करके देखेंगे तो आपको बीट, बीट उस पर समझ में आएंगी, आप हमेशा उसको फील कर सकते हैं। तो हार्ट क्या एक तरीके का ऑर्गन है जो कि कंटिन्यूसली पंप करता जाता है, एक तरीके का पंप। इमेजिन करिए भाई, imagine a pump working for years without stopping, absolutely impossible. ठीक है, कोई ऐसा पंप है क्या जो जगह पूरे कंटिन्यूसली काम कर सकता है पूरे जब तक उसकी लाइफ है? ऐसा नहीं है। ठीक है, लेकिन हार्ट एक हमारा ऐसा पंप होता है जो कि कंटिन्यूसली काम करता है और हमारी बॉडी के डिफरेंट पार्ट में इस तरह से ब्लड को पहुंचाने का काम करता है। ठीक है, सो आपका जो हार्ट है वो किस शेप का होता है? वेल, इसका शेप कुछ इस तरह से होता है, ना कि ऐसा। आपने देखा होगा कि ऐसा हार्ट बना होता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। आपका हार्ट जो है वो कुछ इस शेप का होता है और इसका जो साइज़ है, अगर आप अपनी मुट्ठी को बंद करें तो आपकी मुट्ठी के बराबर का इसका साइज़ होता है। Okay, so Yet your heart works like a pump non-stop. Let us now understand about the heart. तो वेल, हार्ट के बारे में ये जानकारी ज़रूर याद रखिएगा कि हार्ट क्या होता है, एक ऐसा ऑर्गन जो कि कंटिन्यूसली एक्ट करता है पंप की तरह और ब्लड को जो जिसमें कि ज़रूरी चीज़ें होती हैं हमारी बॉडी के लिए उसे डिफरेंट पार्ट में पहुंचाता है। अब क्या-क्या ज़रूरी चीज़ें होती है ब्लड में, तो ये मैं अपने प्रीवियस वीडियो में आपको बता चुकी हूँ। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। The heart is located in the chest cavity with its lower tip slightly tilted towards the left. फिर ये कहाँ होता है? हमारी चेस्ट कैविटी में होता है। ठीक है, जहाँ पर लंग्स होता है जस्ट उसके पास। तो वेल ये जो है चेस्ट कैविटी में होता है and with its lower tip slightly tilted towards the left, और ये थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ होता है। अब इसको कैसे आप फील कर सकते हो या किसका साइज होता है, जैसा मैंने आपको बताया, hold your fingers involve in your palm, take that makes your fist, your heart is रफली the size of your fist. आपका जो हाथ है वो एक मुट्ठी के बराबर भी होता है।
वेल, अब जैसा मैंने आपको बताया कि हार्ट का काम क्या होता है, ऑक्सीजन मिक्स जो ब्लड है उसे बॉडी के डिफरेंट पार्ट में पहुंचाना और जो कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स ब्लड है उसे वापस से लंग्स में पहुंचाना। अब क्या हो अगर what will happen if the blood rich in oxygen and the blood rich in carbon dioxide mix with each other. अब आपने देखा होगा कि भाई हमारी बॉडी में हमारी सारी जगह पर पहुंचने वाला ब्लड जो है वो ऑक्सीजन मिक्स होता है। अगर कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स ब्लड और ऑक्सीजन मिक्स ब्लड मिल जाए तो क्या होगा, तो इससे बनता है कार्बन होमोऑक्साइड, ठीक है, होमोइड, कार्बन होमोइड, जो कि आपके बॉडी के लिए इतना खतरनाक होता है कि पॉइजन की तरह काम करेगा। और अगर ये दोनों ब्लड आपस में मिल गए तो क्या होता है, इंसान की डेथ भी हो सकती है, ह्यूमंस की डेथ भी हो सकती है। तो इस चीज़ से बचने के लिए हमारा जो हार्ट होता है इस उसमें चार तरीके के चैम्बर्स होते हैं। याद रखिएगा, हार्ट के बारे में पढ़ रहे हैं कि कैसे वो सर्कुलेट करता है, तो इसमें चार चैम्बर्स होते हैं। The two top chambers are called the atria, ठीक है, जो तो पहले जो ऊपर के जो टॉप चैम्बर्स होते हैं उसको अपन आर्ट्रिया कहते हैं और the two lower chambers are called the ventricles, ठीक है, इसको क्या कहते हैं, वेंट्रिकल। सो वेंट्रिकल और आर्ट्रिया का क्या काम है, वेंट्रिकल में जनरली वैसा ब्लड होता है, मतलब ऐसा ब्लड होता है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स हो, और जो आर्टरी होती है, आर्ट्रिया होता है, उसमें ऑक्सीजन मिक्स ब्लड होता है। The partition between the chamber help to avoid mixing up the blood rich in oxygen with the blood rich in the carbon dioxide. अब इन दोनों में अच्छा खासा पार्टीशन आप देख पा रहे हैं, दोनों अलग अलग हैं, ठीक है, ये पूरी अलग है और ये पूरा अलग सेल है, तो दोनों अलग होते हैं, दोनों के वॉल्व अलग होते हैं, ठीक है, मतलब उन दोनों का जो आ, के बीच में अच्छा खासा पार्टीशन होता है ताकि दोनों जो ब्लड है वो आपस में ना मिल सकें, ठीक है। तो ये हार्ट हार्ट का एक कंप्लीट डायग्राम है जिसका और ज़्यादा डिटेल तो आपको जब आप हायर क्लास में जाएंगे तब देखेंगे। हम सिर्फ आर्ट्रिया और जो हमारा वेंट्रिकल्स होते हैं उनको देख लेते हैं। तो आप ये देखिए कि यह है राइट आर्ट्रियम, ठीक है, और यहाँ पर आप देख सकते हो यह है आपका लेफ्ट वेंट्रिकल और राइट वेंट्रिकल, ठीक है, तो और यह है लेफ्ट आर्ट्रियम, ठीक, दोनों साइड पर ये एक दूसरे से सेपरेटेड रहते हैं, जो कि क्या काम करते हैं जो कि मैं आपको बता चुकी हूँ। चलिए इन पॉइंट वाइज देख लेते हैं। To understand the function of circulatory system, it starts from the right side of the heart in figure and follow the arrow. ये जो फिगर दिया हुआ है इसके आप डायग्राम को देखिए कि हार्ट एक्चुअल में किस तरह काम करता होगा। तो सिंपल सी बात है, हार्ट जो है वो क्या करता है, प्योर ब्लड को क्या करेगा, आपके लंग्स से लेकर के प्योर ब्लड को कहाँ पहुँचाता है, हमारी आर्टरी से होता हुआ डिफरेंट बॉडी पार्ट्स में। जैसे ये जो मैंने बताया ना, दो चैम्बर्स होते हैं, एक तो आर्टरिया होता है और एक वेंट्रिकल्स होते हैं। तो आर्टरिया से होता हुआ ये जो ब्लड है हमारी डिफरेंट बॉडी सेल्स में जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स जो ब्लड आता है जो कि हमारे फूड से मिलके रिएक्शन से मिलकर के बनता है, उस ब्लड को ये जो वेंस है वो कहाँ पहुँचा देती है, वापस से आपके हार्ट में। यहाँ हार्ट से वो कहाँ पर जाती है, लंग्स में। और ये लंग क्या करते हैं फिर, ये लंग्स जो हैं वो इम्प्योर ब्लड को वापस से प्योर करके कहाँ भेजते हैं, हार्ट में भेजते हैं, जिसका इस तरह से कंटिन्यूसली ये पंप चलता रहता है। ठीक है। So these arrows show the direction of the blood flow from the heart to the lung and back to and back to the heart from where it is pumped to the rest of the body. Clear? So so, इसके बाद अगर हार्ट पढ़े और heart beat को छोड़ दे तो ऐसा काम नहीं चलेगा। जैसे मैंने बोला कि आप heart beat को महसूस कर सकते हैं, आपको कंटिन्यूसली डम ऐसे ऐसे ब्लिंक करता हुआ ऐसा कुछ महसूस होता है। So the walls of the chambers of the heart are made up of the muscles. ये जो हमारे हार्ट के जो चैम्बर्स हैं जिनके बारे में मैंने अभी आपको बताया, वो एक तरीके से एक मसल्स से बनी हुई होती हैं। ठीक है। सो अब इस मसल्स में ब्लड के सर्कुलेशन की वजह से क्या होता है कि इस तरीके का मोशन हमें फील होता है, जिसको हम heart beat कहते हैं। These muscles contract and relax rhythmically. ये जो मसल्स हैं वो क्या करती है, कॉन्ट्रैक्ट और और क्या होती हैं, रिलैक्स होती जाती है। कॉन्ट्रैक्ट होती हैं फिर रिलैक्स होती हैं। जैसे आपके लंग्स में जब आप इनहेल करते हो तो क्या करते हैं, अपने लंग्स फूल जाते हैं, जब एक्सहेल करते हो तो वो बाहर जाते हैं। उसी तरीके से ये जो आपकी ये जो आपकी मसल्स हैं वो पहले कॉन्ट्रैक्ट होती हैं फिर धीरे धीरे रिलैक्स होती हैं। This rhythm contraction followed by its relaxation constitute a heartbeat. इन्हीं का कॉन्ट्रैक्ट होना और रिलैक्स होना ये कंटिन्यूसली जब होता है तो वो हमें heart beat की तरह महसूस होता है। Remember that heart beats continue every moment of our life. अब ये जो heart beat है ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि सर्कुलेशन प्रॉपर तरीके से होगा तभी हम जी पाएंगे, तो जब तक हम जीते हैं तब तक हमें यह heart beat महसूस होती है। Clear? So if you place your hand on the left side of your chest, you can feel the heartbeat. The doctor feels your heartbeats with the help of the instrument called the uh, stethoscope. ठीक है, अभी स्टेथोस्कोप क्या होता है आपने देखा होगा कि उनके कान में लगाते हैं और एक स्टेथोस्कोप का जो पोर्शन होता है वो आपके हाथ में या फिर आपके इस लेफ्ट साइड पे लगाया जाता है ताकि वो आपकी heart beat को बेहतर तरीके से सुन सके। A doctor uses the stethoscope as a device to amplify the sound of the heart. It consists of a chest piece that carries a sensitive diaphragm, two ear pieces and a tube joining the parts. Well, आप इसे बना भी सकते हो, जैसे अभी एक एक्टिविटी मैं आपको बताऊंगी जिससे आप एक, एक स्टेथोस्कोप को बना करके अपनी heart beat को फील कर सकते हो। So doctors can get clues about the condition of your heart by listening through the stethoscope. Let us construct a model by stethoscope with a material that are available around us. Okay, so इसमें हम एक एक्टिविटी को भी फॉलो करेंगे 11.2, जिसमें हम स्टेथोस्कोप बनाना सिखाएंगे। तो वेल, heart beat के बारे में आप जान चुके हैं कि क्यों होते हैं। हमारी जो मसल्स है वो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होती हैं, जिसकी वजह से हमें heart beat महसूस होती है। इस heart beat को आप हाथ रख के भी महसूस कर सकते हो और प्रॉपर तरीके से डॉक्टर इसको कैसे एनालिसिस करते हैं, स्टेथोस्कोप की मदद से। वेल, ये इसको महसूस करना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि अगर heart beat नॉर्मल नहीं है, कभी-कभी आप देखते हो कि heart beat बहुत तेज़ी से चलती है जब आप बहुत तेज़ दौड़ करके आते हो या डांस वांस कर करके आते हो।
या फिर अगर कोई इंसान बीमार है तो उस कंडीशन में भी उसके heart beat से पता लगाया जा सकता है कि उसकी कंडीशन कितनी ज़्यादा क्रिटिकल है या फिर नहीं है। ठीक है, तो पहले इस स्टेथोस्कोप को जो है आप घर पे कैसे बना सकते हैं, तो आपको क्या करना है, take a small funnel of a six to seven centimetre diameter, एक फनल लेना है जिसका सिक्स टू सेवन सेंटीमीटर का डायमीटर हो। Fix a rubber tube tightly on the stem of the funnel. अब ये जो फनल है उसके स्टेम पर एक रबर के ट्यूब को टाइटली क्या कर दो आप, बांध दो। ठीक है, stretch a rubber sheet on the mouth of the funnel and fix it tightly with the rubber. अब उस रबर को ऊपर लेना, ये जैसे ये फनल है, ठीक है, अब आप ऊपर यहाँ से रबर को करते हो, इसके माउथ तक उस पीस को लेकर के जाना। Stretch a rubber sheet on the mouth of the funnel and fix it tightly with a rubber band. Put the open end of the tube on one of your ears. अब आपको एक कान में उस ओपन ईयर को लगाना है, ओपन जो पोर्शन है फनल का, and place the mouth of the funnel on your chest near the heart. और जो फनल का माउथ है उसको अपने चेस्ट के पास रखना है। Okay, now try to listen carefully. Do you hear a regular thumping sound? The sound is that of the heart beat. अब ये जो स्टेथोस्कोप है बेसिकली उसमें क्या होता है, एक तरीके का साउंड आता है जिससे ये क्लियर हो जाता है कि क्या heart beat की कंडीशन है एक मिनट के अंदर। ओके, सो इसी तरीके से जब आप ऐसा स्टेथोस्कोप बनाओगे एक्टिविटी की हेल्प से तो भी आपको क्या सुनाई देंगी, heart beat सुनाई देगी। How many time did your heart beat in a minute? Count again after running for four five minutes, compare your observation. Well, जैसा मैंने आपको बताया था कि heart beat या पल्स रेट कैसे निकाली जाती है, तो वेल एक से एक मिनट के अंदर कितनी बार आपका ब्लड काउंट हुआ है या फिर कितनी बार आपको पल्सेस साउंड हुई हैं, उसके लिए आपको इस तरह से एक चार्ट बनाना है, एक टाइम टेबल, एक टेबल क्रिएट करना है जिसमें आप नॉर्मल पल्स रेट को लिखिएगा और रनिंग के बाद देखिएगा और दोनों में अंतर समझिएगा कि कैस कितने काउंट आपको मिलता है। Okay, so record your own pulse rate and heartbeat and that of your friend while, uh, while resting and after running and record the table. Do you find any relationship between your heartbeat and pulse rate? Each heartbeat generate one pulse in the arteries and the pulse rate per minute indicate the rate of heartbeat. Okay, so एक heartbeat क्या होती है? Each heartbeat generates one pulse in the arteries. एक heartbeat मतलब एक पल्स जनरेट हुई है आर्टरी के अंदर, ठीक है। The pulse per rate per minute indicate the rate of heart beat. अब हर मिनट में कितनी पल्स रेट आ रही है उसी से क्या निकलता है, heart beat निकलती है। तो मतलब सिंपल सा मतलब है कि आप किस तरह से heart beat को एनालिसिस करते हो और क्यों जरूरी है। So the rhythmic beating of the various chambers of the heart maintain the circulation of blood and transport the substance of the different part of the body. ठीक है, so Boojho wonders if sponges and hydra, hydra also have the blood. Animals such as sponges and hydra do not possess any circulatory system. तो वेल, इन, इनके circulatory system के बारे में तो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में ज़रूर बताऊंगी। अब एक बारी है इंग्लिश फिजिशियन विलियम हार्वे के बारे में जानने में। तो अभी तक हमने circulatory system के ब्लड के बारे में और ब्लड वेसल्स के बारे में पढ़ लिया, साथ ही साथ हमने आपको हार्ट के बारे में बताया कि हार्ट में क्या ज़रूरी चीज़ें होती हैं और किस तरह से ये ऑक्सीजन मिक्स ब्लड को और कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स ब्लड को कहाँ से कहाँ पहुँचाता है। साथ में हमने heart beat के बारे में पढ़ा कि heart beat क्यों प्रोड्यूस होती है। एक एक्टिविटी करके देखिए जिससे हम heart beat को आइडेंटिफाई कर सकते हैं या मेजर कर सकते हैं। अब वेल एक और आपके फिजिशियन है, इंग्लिश, इंग्लिश फिजिशियन जो कि है William Harvey, discovered the circulation of blood. इन्होंने ही ब्लड सर्कुलेशन को डिस्कवर किया। The current opinion in those days was that blood oscillates in the vessels of the body. For his views, Harvey was ridiculed and was called the circulator. He, lo he lost most of his patients. However, before he died, Harvey's idea about circulation was generally accepted by the biological fact. अब इन्होंने ही जो सर्कुलेशन ऑफ ब्लड है उसके कॉन्सेप्ट को दिया था। Clear? So the water in which they live brings food and oxygen as it enters their body. ये बात हो रही है आपके हाइड्रा की और स्पॉन्जेस की। तो पूछा गया है कि क्या इनके अंदर भी ब्लड होता है, तो चलिए। So the water in which they live bring food and oxygen as it enter their body. The water carries away waste material and carbon dioxide as it moves. Thus these animal do not need a circulatory fluid like blood. So इसीलिए क्या होता है कि ये जो स्पॉन्जेस हैं या फिर इनको अगर आप देखोगे तो इनके अंदर ब्लड नहीं होता। ब्लड नहीं होगा तो क्या ये रेस्पिरेशन नहीं करते? जी हाँ, रेस्पिरेशन करते हैं। रेस्पिरेशन करने के लिए क्या है ज़रूरी? रेस्पिरेशन करने के लिए है ऑक्सीजन और फूड की ज़रूरत। फूड को ये खाते हैं और ऑक्सीजन कैसे मिल जाता है? ऑक्सीजन मिलती है उनको थ्रू द वाटर। आपको पता है वाटर में ऑक्सीजन कंटेंट मिक्स्ड होता है, तो ये जो स्पॉन्जेस होते हैं उसी से अपनी ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट को पूरी कर लेते हैं और इनका जो काम है वो चल जाता है। तो यहाँ पे हमने ये तो देख लिया कि इस टाइप के एनिमल्स को circulatory system की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि और कैसे एनिमल्स हैं जिनको circulatory system की जरूरत पड़ती है और वो अपने वेस्ट को किस तरह से एक्सक्रीट करते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो जो होगा उसमें हम देखेंगे एक्सक्रीशन ऑफ एनिमल्स, जो कि हमारे नेक्स्ट वीडियो में होगा। टिल देन अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है इसी चैप्टर से रिलेटेड या कोई और चैप्टर पढ़ना है तो आप देख सकते हैं W W dot magnet brains dot com पर जाकर के। आप जैसे ही W W dot magnet brains dot com डालेंगे नीचे आपको क्लासेस दिख जाएंगी। जो भी क्लास का आप वीडियो देखना चाहते हैं उस पर क्लिक करें। आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो सारे क्लासेस के इस तरह से वीडियो फोल्डर ओपन हो जाएंगे। जिस भी फोल्डर पर वॉच नाउ करेंगे उसके साथ ही नीचे की तरफ चैप्टर वाइज डिस्क्रिप्शन दिखेगा। इसके टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ वहां पर है, आपको जस्ट उसको क्लिक करना है। क्लिक करते साथ ही एक और वीडियो ओपन होगा। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, तभी आपको टॉपिक समझ में आएगा। जब टॉपिक समझ में आ जाए तो वीडियो को लाइक करिए और इसे शेयर करिए अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को शेयर करिए उन स्टूडेंट्स के साथ भी जो किसी और क्लास में है, क्योंकि हम दे रहे हैं hundred percent free classes from kindergarten to class twelve. Channel को सब्सक्राइब करें क्योंकि जो भी रिसेंट अपडेट है वो सब्सक्राइब करने पर तुरंत पहुंच जाती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy. Thank you so.